प्यारे बच्चों, प्रिज्म इंस्टीट्यूट में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे क्लास टेंथ का चैप्टर नंबर एट, त्रिकोणमिति। त्रिकोणमिति बहुत आसान और बढ़िया शानदार टॉपिक है। कई बच्चों को त्रिकोणमिति पढ़ने में बड़ी परेशानी होती है कि सबसे कठिन चैप्टर सर यही है, पर ये चैप्टर देखो बहुत आसान है। इसके अंदर क्या है, ये जो ट्रिग्नोमेट्री है, त्रिकोणमिति है, वो अपने समकोण त्रिभुज पे चलती है सारी। जैसे समकोण त्रिभुज अपने बनाए तो समकोण त्रिभुज के अंदर क्या होती है, तीन भुजाएं होती हैं। एक आधार ये होता है, जैसे मान लो मैंने इसको क्या ले लिया, आधार, आधार ले लिया तो एक भुजा क्या हो जाएगी इसकी, लंब, और तीसरी भुजा इसकी क्या हो जाती है, कर्ण। तो एक आधार, लंब और कर्ण। अब देखो आधार और लंब, कर्ण तो आपको मालूम है कि जो 90 डिग्री का कोण होता है उसके जस्ट सामने वाली भुजा क्या कहलाती है, कर्ण कहलाती है। कर्ण हमेशा फिक्स रहता है। अब इसमें समस्या ये आती है कि आधार और लंब है, ये अपना स्थान चेंज करते रहते हैं। कभी लंब ये होगा तो आधार आपके पास ये वाली भुजा होगी, और अगर ये आधार है तो ये वाला लंब होगा। ये सारा डिपेंड करता है किस पे, एंगल पे, थीटा पे। आपको कौन सा एंगल दे रखा है। जैसे मान लेते हैं आपके पास कौन है, थीटा यहाँ दे रखा है। थीटा कहाँ दे रखा है, ये वाला एंगल अगर आपको दे रखा है तो इसके जस्ट सामने वाली भुजा क्या कहलाती है, लंब, और जो बाकी रह गई वो क्या कहलाएगी, आधार। अब आपने ये गौर किया होगा कि जो ट्रिग्नोमेट्री है उसके अंदर जो रेशियो अनुपात है वो कौन कौन से होते हैं। देखो सबसे पहले साइन थीटा, साइन के बाद क्या होता है, कॉस थीटा, कॉस के बाद टेन थीटा, टेन के बाद में क्या आता है, कॉट थीटा, कॉट के बाद क्या आता है, सेक थीटा, और उसके जस्ट बाद में क्या होता है, कोसेक थीटा। ये जो छः है त्रिकोणमितीय अनुपात होते हैं, ये छः ही क्यों होते हैं, इसका कारण क्या है? इसका सबसे बड़ा कारण ये है कि आपके पास जो त्रिभुज है, त्रिभुज के अंदर कितनी भुजाएं होती है, तीन। तो तीन भुजाओं के अनुपातों को अपने अरेंजमेंट के अंदर जो लिखते हैं तो उनसे कुल मिला के आपके पास क्या है, पूरे छः पैटर्न बनते हैं। छः के अलावा सातवां पैटर्न जैसे आप बनाते हो तो उसकी क्या पुनरावृत्ति होनी स्टार्ट हो जाती है। इस वजह से आपके पास क्या होता है, ये छः ट्रिग्नोमेट्रिक रेशो आपके पास अवेलेबल होते हैं, sine, cos, tan, cot, sec और कोसेक। तो कुल मिला के ये क्या छः आपके पास ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन होते हैं। अब सबसे पहली बात तो ये है कि आपका जो एंगल है उस पर हमेशा गौर रखना कि जो क्वेश्चन में आपका एंगल दे रखा है वही डिसाइड करेगा कि आपका लंब कौन सा होगा, आधार कौन सा होगा। ये छोटी सी मिस्टेक आपका क्या है, प्रश्न अगर सही है तो फिर भी उसको क्या है, गलत साबित कर देती है। अब साइन, कॉस, टेन, कॉट ये जो है अब इनमें जो रेशो अनुपात लेते हैं वे लंब हैं, आधार हैं, किस किस का होता है, वो अपने कैसे लेते हैं? वो लेते हैं लाल बटा कक्का द्वारा। किसके द्वारा? लाल बटा कक्का, के के ए। क्या होता है लाल बटा कक्का? तो पहला जो रेशो होगा लंब बटा कर्ण, एल बटा के, ये कौन हो जाता है? ये हो जाता है आपका साइन थीटा। क्या हो जाता है? Sine theta. दूसरा क्या होता है, जैसे आधार बटा कर्ण है, ये आपका कौन होता है? Cos theta. और तीसरा होता है लंब बटा आधार, लंब बटा आधार, ये हो जाता है टेन थीटा। तीन तो अपने यहाँ से बना लेते हैं लाल बटा कक्का के द्वारा, तीन रेशो बना लेते हैं, पहला लंब बटा कर्ण, दूसरा आधार बटा कर्ण, तीसरा लंब बटा आधार। अब क्या होता है, ये जो तीन आपके पास शेष रह गए, ये अपोजिट होते हैं। कैसे? कॉट तो उल्टा होता है किसका? टेन का। सेक उल्टा होता है किसका? कॉसेक का, सॉरी कॉस का। और कॉसेक उल्टा होता है किसका? साइन का। कहने का मतलब ये है कि आप जो साइन थीटा है इसको क्या लिख सकते हैं? वन अपॉन में कॉसेक थीटा। आपके पास जो टेन थीटा है वो इक्वल होता है किसके? वन अपॉन कॉट थीटा के बराबर होता है। ऐसे ही जो आपका कॉस थीटा है, क्या है? कॉस थीटा, वो आपका वन अपॉन में सेक थीटा के बराबर होता है। तो इसका मतलब ये है कि आपके पास जो कॉस के रेशो थे, जैसे कॉस को आपने क्या लिखा? आधार बटा कर्ण लिखा, तो सेक का क्या होगा? कर्ण बटा आधार। तो जैसे साइन कॉस टेन का आप यहाँ तक पहुँचे थे, कॉट का लिखोगे क्या लिखोगे? इसको उल्टा ले लो, आधार बटा लंब। कॉट के बाद कौन आता है? सेक। सेक का क्या होगा? कर्ण बटा आधार। और अब रह गया कौन? कोसेक। कोसेक का क्या हो जाएगा? कर्ण बटा लंब हो जाएगा। तो इस प्रकार से ये आपके जो छह त्रिकोणमितीय फलन हैं उनके अनुपात इस प्रकार से व्यवस्थित होते हैं। अब ये जानकारी होने के बाद कुछ प्रश्न आते हैं, मान ज्ञात कीजिए। अब मान ज्ञात करने वालों में सबसे बढ़िया ये काम है कि आपके पास क्या होनी चाहिए, टेबल आपको बनानी आ जानी चाहिए। याद है तो और बढ़िया है। कई बच्चे ऐसे हैं जिनको याद होती नहीं है, तो कोई दिक्कत नहीं है, अपने को याद थोड़ी करना, रटना नहीं है। देखो जैसे पहले मैंने लिखा साइन थीटा, साइन के बाद टेबल बना लेते हैं, देखो फिर लिखा कॉस थीटा, कॉस के बाद में क्या लिखते हैं? टेन थीटा, टेन के बाद क्या आ जाएगा? कॉट थीटा, कॉट के बाद सेक थीटा, सेक के बाद क्या जाएगा आपका? कॉसेक थीटा। अब यहाँ से स्टार्ट करते हैं। जो आपका थीटा एंगल है वो कितने डिग्री का होता है? सबसे पहले जैसे जीरो, जीरो के बाद आप ले लीजिए कितना? थर्टी, तीस डिग्री। तीस के बाद में आप क्या ले लो? फोर्टी फाइव, पैंतालीस डिग्री। पैंतालीस के बाद में आप क्या ले लें? साठ डिग्री ले लें, सिक्सटी डिग्री। सिक्सटी के बाद आप क्या ले लो? सीधा नाइन्टी डिग्री, ये नब्बे डिग्री। ये आपके ट्रिग्नोमेट्रिक जो रेशो है उनके एंगल अपने ले लिए। अब टेबल बनाने के लिए आप एक यहाँ से काम करें, सबसे पहले जो जीरो है उसके ऊपर क्या लिख लो, जीरो। जीरो के बाद अब प्रत्येक में एक चौथाई आप जोड़ते चलें। जैसे जीरो में एक बटा चार जोड़ा, क्या आया, एक बटा चार। अब एक बटा चार में फिर से एक बटा चार जोड़ोगे कितना हो जाएगा, एक बटा दो, आधा हो गया आपका, हाफ हो गया। अब एक बटा दो में एक बटा चार फिर जोड़ोगे कितना आ जाएगा, तीन बटा चार। तीन बटा चार में एक बटा चार फिर जोड़ोगे पूरा क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। तो जीरो से लेके वन बनाना होता है। प्रत्येक स्टेज के अंदर क्या है, एक बटा चार, एक बटा चार, एक बटा चार, एक बटा चार आपको जोड़ते चलते रहना है, तो आप अपना आराम से क्या मान निकाल लोगे। अब जैसे साइन निकाल लें, साइन कैसा आएगा, ये ऊपर वाले मान आपने जो लिखे हैं जीरो, एक बटा चार, एक बटा दो, तीन बटा चार और एक जो आपने लिखा है, इनका रूट निकाल लो। जीरो का रूट क्या होता है, जीरो। एक बटा चार का रूट क्या होगा, एक का रूट एक होता है, चार का रूट क्या हो जाएगा, दो। फिर एक बटा दो का रूट निकालेंगे तो एक का रूट क्या आएगा, एक, और दो का क्या आएगा, रूट दो। इसी प्रकार तीन का रूट क्या आएगा, रूट तीन, और चार का रूट क्या आ जाएगा, दो, और एक का रूट क्या आएगा, एक। कॉस की वैल्यू लिखनी है तो आप साइन वाले को उल्टा लिखो, नाइन्टी वाले को यहाँ लिखो जीरो में, फिर सिक्सटी वाले को थर्टी के अंदर लिखो रूट थ्री बाई टू, फिर क्या आ जाएगा आपका वन बाई टू, ये आ जाएगा वन बाई टू और जीरो। तो कुल मिलाकर जो साइन की वैल्यू लिखी थी उसको उल्टे क्रम में लिख लो, नाइन्टी वाले को पहले, फिर सिक्सटी वाले को, फिर फोर्टी फाइव वाले को, फिर आप थर्टी वाले को, फिर जीरो वाले को लिख लो, आपके पास क्या आ जाएगा, कॉस आ जाएगा। अब ये जो आपका टेन थीटा होता है, टेन थीटा क्या होता है, साइन थीटा बटा कॉस थीटा है, ये आपका क्या बनता है, टेन थीटा। तो इसका मतलब ये है कि साइन के अंदर क्या है, कॉस का भाग लगाओ तो आपके पास किसकी वैल्यू आ जाएगी, टेन की वैल्यू आ जाएगी। तो साइन और कॉस आपके पास टेबल में पड़े, जीरो में वन का भाग करोगे क्या आएगा, जीरो। वन बाई टू में रूट थ्री बाई टू का भाग आप करवाओगे तो टू से टू कैंसिल, कितना आ गया, one upon root three. One by root two से one by root two cancel हो गया, वैल्यू क्या आ गई, वन आ गई। रूट थ्री बाई टू से वन बाई टू कैंसिल होगा, क्या होगा, रूट थ्री बाई वन, तो वन को लिखने की आवश्यकता नहीं है, रूट थ्री लिखा। वन अपॉन जीरो क्या आएगा, इन्फिनिटी आ जाएगा भाई, आपके पास क्या आ जाएगा, अनंत आ जाएगा, अपरिभाषित आ जाएगा। अब आपने ये देखा कॉट क्या होता है, टेन का उल्टा, तो टेन के उल्टे करवाओ। जीरो का उल्टा क्या होता है, इन्फिनिटी। एक बटा रूट तीन का क्या होगा, रूट तीन बटा एक, एक का उल्टा क्या होता है, एक, रूट तीन का उल्टा क्या होगा, एक बटा रूट तीन, और इनफाइनाइट का उल्टा क्या होगा, जीरो। इसी प्रकार सेक, सेक किसका उल्टा होता है भाई, कॉस का, तो एक का उल्टा क्या होगा, एक ही होगा। अब ये जो रूट तीन बटा दो है इसका उल्टा क्या होगा, दो बटा रूट तीन, दो बटा रूट तीन। अब एक बटा रूट दो का उल्टा क्या होगा, रूट दो बटा एक, तो एक को लिखने की आवश्यकता नहीं है। एक बटा दो का उल्टा क्या होगा, दो बटा एक, तो एक को लिखने की आवश्यकता नहीं है। जीरो का उल्टा क्या होगा, इन्फिनिटी होगा।
इसी क्रम में और आगे चलते हैं तो आपको ये जानकारी के अंदर है जो कोसेक है, क्या है? कोसेक, ये वाला कोसेक, ये किसका उल्टा होता है? साइन का उल्टा। तो साइन की वैल्यू आपके पास ये दे रखी है, इनको उल्टा करवाओ। जीरो का उल्टा क्या होता है? इन्फिनिटी। एक बट्टा दो का उल्टा क्या होगा? दो बट्टा एक मतलब दो। एक बट्टा रूट दो का उल्टा क्या होगा? रूट दो बट्टा एक मतलब क्या लिखें? रूट दो। रूट तीन बट्टा दो का उल्टा क्या होगा? दो बट्टा रूट तीन, और एक का अपोजिट क्या हो जाएगा? उल्टा एक। तो जैसे आपने टेबल बना ली तो पेपर में आपको दो क्वेश्चन कम से कम मिलेंगे जो इस टेबल के द्वारा सीधे सीधे आपको वैल्यू रखनी है। वैल्यू रख के कभी वो स्क्वायर करवाएगा, कभी गुणा, कभी जोड़ेगा, कभी घटाएगा, तो उन प्रश्नों को आप आराम से अटेंड कर पाओगे। तो पहला काम यही होता है, पेपर में जाते हैं आप क्या बना लो, टेबल बना लो पीछे रफ वर्क में, और उसको देख के आराम से प्रश्नों का सॉल्यूशन निकालिए, आराम से हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी। अब चलते हैं, जैसे आपका एंगल वाला क्वेश्चन है उस पर मैंने एक क्वेश्चन बनाया है। जैसे आपको मैं कह रहा था कि भाई थीटा है वो आपको कहाँ लेना है, कैसे लेना है, ठीक है। अब अपने एक क्वेश्चन लेते हैं इस पर, ये जो थीटा वाला था इससे वैल्यू वगैरह कैसे निकालें। तो देखो समकोण त्रिभुज है, उसी पे सारी प्रश्नावली डिपेंड है ट्रिग्नोमेट्री। तो समकोण त्रिभुज में आपको ये जानकारी है क्या लगती है, पाइथागोरस प्रमेय। आपको दो भुजाएं कोई सी भी देगा, तीसरी आपको खुद को मेंशन करनी है, निकालनी है। जब तीनों भुजाएं आपके पास हो जाएं फिर आपके पास कोई भी चीज़ पूछ लें, चाहे साइन, साइन हो, कोस हो, कोट हो, सेक हो, आप आराम से क्या है निकाल लेते हो। तो इस पर एक क्वेश्चन करते हैं। देखो सबसे पहले ये कह रहा है कि त्रिभुज एबीसी, त्रिभुज एबीसी में जिसका कोण भी क्या है, समकोण है। तो मैंने एक त्रिभुज बनाया, इधर एक प्रकार का रेक्टेंगल बनाया है, समकोण त्रिभुज आपका बनाया है। तो इसमें ये कह रहा है कि जो आपका कौन सा है कोण बी, बी क्या है, समकोण है। तो समकोण मैंने यहाँ लिया है, तो इसको मैं क्या नाम दे दूँ, बी। फिर ये कह रहा है ए बी चौबीस सेंटीमीटर, ए बी क्या है चौबीस सेंटीमीटर, तो ए मैं इसे ले लूँ क्योंकि चौबीस सेंटीमीटर मैंने इसे लिया है। और बी सी क्या है सात सेंटीमीटर, तो सी मैं कहाँ लिख लूँ, ऊपर लिख लेता हूँ एक बार। तो ये मैंने क्या ले ली सात सेंटीमीटर, ये वाली भुजा क्या ले ली चौबीस सेंटीमीटर। तो इस प्रकार से ये भुजाएँ ले ली। अब मेरे को जानकारी में ये कह रहा है निम्न के मान ज्ञात कीजिए। अब मान किस किस का निकालना है, पहला ये पूछ रहा है साइन ए और कॉस ए का मान निकालो, किसका, साइन ए और कॉस ए का मान। दूसरा प्रश्न आपसे ये पूछ रहा है कि किसका, साइन सी और कॉस सी की वैल्यू निकालो, साइन सी और कॉस सी की, ठीक है। तो पहला काम क्या होता है, पाइथागोरस प्रमेय लगा के आप क्या निकालो, कर्ण का मान निकालो। तो पहले लगा लेते हैं क्या, पाइथागोरस प्रमेय लगाते हैं। क्या लगाते हैं भाई, पाइथागोरस प्रमेय लगाने पर या पाइथागोरस प्रमेय से, प्रमेय से क्या निकाल लेते हैं? देखो एसी, पाइथागोरस प्रमेय क्या होती है? कर्ण का स्क्वायर मतलब एसी का स्क्वायर बराबर आधार का स्क्वायर मतलब ए बी का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर। लंब कौन सा है? बी सी, बी सी का स्क्वायर हो गया। अब देखो ए बी की वैल्यू आपको दे रखी है, क्या है? चौबीस, चौबीस का स्क्वायर, बी सी कौन है? सात, सात का स्क्वायर। चौबीस का आप स्क्वायर करोगे कितना आ जाएगा? चौबीस का स्क्वायर करते ही पाँच सौ छिहत्तर, सात का क्या हो जाएगा? फोर्टी नाइन। तो कुल मिला के आप जोड़ोगे क्या जाएगा? दो सौ पच्चीस। कौन आया? ए सी का वर्ग आया, तो ए सी की वैल्यू क्या जाएगी? रूट छः सौ पच्चीस। तो ए सी आपका क्या हो गया? छः सौ पच्चीस का रूट क्या होता है? पच्चीस। तो ए सी आपके पास जानकारी में आ गया, क्या हो गया? पच्चीस सेंटीमीटर। अब तीनों भुजाएं आ रखी हैं, आप कोई भी वैल्यू निकाल लो। अब जैसे देखो पहला प्रश्न है, वो करते हैं भाई, क्या है? साइन ए निकालो। वो क्या कह रहा है? साइन ए निकालो। अब साइन आपकी जानकारी में ये होना चाहिए, साइन होता है क्या है? लंबटा कर्ण। क्या होता है? लंबटा कर्ण होता है। अब लंब कौन होगा ये कौन समझाएगा? ये समझाएगा आपका जो एंगल है, एंगल क्या दे रखा है? थीटा की जगह क्या लिखा हुआ है? ए। तो ए कौन सा एंगल हो गया? ये वाला, ये वाला हो गया। तो लंब कौन सा हो गया भाई? इसके सम्मुख भुजा सात सेंटीमीटर, तो लंब की जगह सात लिखेंगे, कर्ण आपका वही पच्चीस फिक्स है। तो साइन ए का मान क्या आ गया? सात बटा पच्चीस। अब ये कह रहा है कि किसका भाई? कॉस ए का भी मान बताओ। तो कॉस ए का रेशो अनुपात क्या होता है? आधार बटा कर्ण। क्या होता है? आधार बटा कर्ण। अब देखो एंगल आपका कौन ए है, एंगल कौन है? ए है। तो एंगल आपका आपने ये लिया ए, तो लंब कौन सा हो गया? सात। तो आधार कौन सा हो गया? चौबीस। आधार हो गया आपका ए बी, तो आधार का मान क्या आ गया? चौबीस। तो क्या लिखेंगे? चौबीस बटा कर्ण आपका क्या हो जाएगा? पच्चीस। उत्तर आपका क्या आ गया? चौबीस बटा पच्चीस। और साइन वाले में क्या आया था? सात बटा पच्चीस। अब देखें अभी दूसरा क्वेश्चन और पूछा था इसने। अब की बार ये कह रहा है सेकंड में कि साइन सी निकालो। क्या निकालें? साइन सी। साइन का तो रेशो वही होता है लंब बटा कर्ण। अब की बार ये थीटा एंगल किसे ले रहा है? सी को। तो सी आपका कहाँ है? ये रहा सी। तो सी के सामने वाली भुजा ये क्या हो जाएगी? लंब। तो लंब का मान क्या रखेंगे? चौबीस। और कर्ण आपका वही है पच्चीस। तो आंसर क्या जाएगा? चौबीस बटा पच्चीस। और भी निकालना है क्या? कॉस सी। कॉस क्या होता है? आधार बटा कर्ण। एंगल आपने क्या ले रखा है? सी। तो लंब ये हो गया, आधार कौन सा हो गया? सात। सात। तो क्या लिखेंगे? सात बटा कर्ण क्या हो गया? पच्चीस। तो इस प्रकार प्रश्नों को बड़े धैर्यपूर्वक आप आराम से सॉल्व करवा पाओगे। मेन आपको ये ध्यान रखना है कि आपका जो थीटा है वो कौन सा दे रखा है, कौन सा बिंदु आपका थीटा है, कौन सा एंगल है जो उस पॉइंट पर लाई करेगा।
तो जो आपका थीटा दे रखा है उसके सामने वाली भुजा ही लंब आपको लेनी है। कर्ण सारी स्थितियों में क्या रहता है, फिक्स रहता है। तो लंब और आधार पर विशेष ध्यान रखें। अब ऐसे क्वेश्चन आपको बहुत सारे आ जाएंगे। जैसे मान लो अब पैटर्न चेंज कर दिया, पैटर्न क्या चेंज कर दिया, कुछ नहीं है, इसने भुजाएं न दे के कुछ इस प्रकार से दिया प्रश्न को कि ये कह रहा है कि यदि पंद्रह कॉट ए बराबर आठ हो तो किसका साइन ए और सेक ए का मान ज्ञात कीजिए। भाई जो चीज़ दे रखी है उसे लेके चलें। क्या दे रखा है, पंद्रह कॉट ए बराबर आठ, तो कॉट ए पंद्रह को हटाओ, पंद्रह गुणा के अंदर कहाँ जाएगा, भाग के अंदर, कितना आ गया आठ बटा पंद्रह। अब देखो कॉट ए होता है क्या है, कॉट, कॉट क्या होता है, आधार बटा लंब। वही लाल बटा कक्का के द्वारा देखें, लाल बटा कक्का आप लिखोगे तो ये क्या होता है, टेन होता है ना, टेन का उल्टा क्या होता है, आधार बटा लंब हो जाएगा कॉट। इसका मतलब आपको आधार का मान पता है आठ है, लंब का मान पता है क्या है, पंद्रह है। तो आप एक समकोण त्रिभुज बना लो। ये मैंने समकोण त्रिभुज बनाया, इसको आप क्या है ए बी सी नाम दे दें या कुछ भी आप नाम लिखें। वैसे ए से स्टार्ट करें, एंगल आपका ए है, ए बी सी आपने बनाया। अब बनाने के बाद में आपको आधार क्या दे रखा है, देखो एंगल ज़रूर देखें, ए एंगल आपका कौन सा हो गया, ये वाला, तो लंब हो गया ये, आपको दिया कि आधार, तो आधार क्या हो गया आठ, लंब क्या हो गया पंद्रह, इसका मतलब कर्ण नहीं है, कर्ण नहीं है तो पहले तो आप क्या निकालें, पाइथागोरस, पाइथागोरस से आप क्या निकालो, कर्ण निकालो। वही स्थिति है कि ए सी का वर्ग कर्ण का स्क्वायर बराबर बी सी का वर्ग मतलब आधार का स्क्वायर प्लस ए बी का स्क्वायर लंब का स्क्वायर। बी सी का मान क्या दे रखा है, पंद्रह का वर्ग, ये है आपका आठ है, कितना है आठ का स्क्वायर, पंद्रह का क्या हो जाएगा दो सौ पच्चीस, आठ का क्या हो गया चौंसठ, कितना हो गया आठ का चौंसठ। तो अब आप इसे कैसे निकालोगे, इसे आप जोड़ें, जोड़ोगे क्या जाएगा टू एट नाइन, क्या आएगा टू एट नाइन, किसकी वैल्यू आई, ए सी के वर्ग की वैल्यू आई। तो ए सी इक्वल्स टू क्या होगा रूट दो सौ नवासी, दो सौ नवासी किसका होता है रूट सत्रह का, तो ए सी का मान क्या आया सत्रह। अब ए सी आपको पता चल गया सत्रह। अब देखो प्रश्न आपका वही बन गया पहले वाला ही। अब आपको निकालना क्या है साइन ए, क्या निकालना है साइन ए। तो साइन क्या होता है भाई, साइन होता है लंब बट्टा कर्ण। तो लंब कौन सा होगा, देखो एंगल क्या दे रखा है ए, जो प्रश्न में लिया है वही एंगल है। ए के सामने वाला क्या हो गया लंब हो गया, तो लंब का मान क्या आ गया पंद्रह और कर्ण हो गया सत्रह, तो क्या आएगा पंद्रह बटा सत्रह। अब क्या पूछा है सेक ए, सेक क्या होता है, सेक होता है कर्ण बटा आधार। तो कर्ण आपका सत्रह है ही, आधार कौन है इसमें, एंगल वही आपका ए है, तो आधार क्या हो जाएगा आठ हो जाएगा, क्योंकि पंद्रह तो कौन है लंब है, तो सत्रह बटा आठ। तो ये आपके दो आंसर आ गए। बहुत ही आसान और सिंपल क्वेश्चन आपका आएगा, घबराने की कोई आवश्यकता नहीं, आराम से आप पेपर अटेंड करोगे, सारे प्रश्न इसके सही करोगे। ट्रिग्नोमेट्री बहुत आसान टॉपिक है ये।
अब आगे चलते हैं। मैंने आपको कहा था कि टेबल आपको अगर बनानी आ गई, टेबल अगर आप बना के पास में रख लेते हो तो आपके पास कुछ ऐसे प्रश्न आते हैं तो उनकी वैल्यू क्या है, सीधी निकल के आ जाती है। जैसे ये कह रहा है निम्नलिखित के मान ज्ञात कीजिए। इसमें पहला क्वेश्चन क्या दे रखा है कि साइन साठ कॉस तीस प्लस कॉस साइन तीस और कॉस साठ का मान ज्ञात कीजिए। तो पहले क्वेश्चन को मैं लिख रहा हूँ, क्या दे रखा है, साइन साठ कॉस तीस प्लस साइन तीस डिग्री कॉस साठ डिग्री। अब टेबल आपने लिख रखी है तो टेबल के अकॉर्डिंग साइन साठ का मान क्या है, रूट तीन बटा दो, यहाँ लिखा भाई गुणा के अंदर है कौन है, कॉस तीस, कॉस तीस का मान क्या है, रूट तीन बटा दो, फिर प्लस का चिन्ह साइन तीस, साइन तीस का मान टेबल में देखा क्या आया, एक बटा दो, कॉस साठ, कॉस साठ का मान फिर टेबल में देखा क्या आया, एक बटा दो। अब आप इनकी गुणा करवाओ, रूट तीन इंटू रूट तीन क्या होगा, तीन, दो इंटू दो क्या हो गया, चार, फिर प्लस एक इंटू एक क्या आया, एक, दो इंटू दो क्या आया, चार। एलसीएम लोगे, एलसीएम आपके पास क्या आ जाएगा, एलसीएम आ जाएगा चार, ऊपर क्या रहेगा तीन प्लस एक, चार बटा चार, और आंसर कट के क्या आ गया एक। देखो बहुत आसान है, सिर्फ आपके पास टेबल सही होनी चाहिए, टेबल से आपने वैल्यू रख के सीधी मान निकाल लिए, बिल्कुल सही आएगा। एक क्वेश्चन और ले लेते हैं, जैसे आपको दे रखा है five cos square sixty degree, आपकी बार स्क्वायर दे दिए, गुणा में कुछ संख्याएं भी दे रखी है, जैसे चार सेक स्क्वायर तीस डिग्री माइनस में टेन स्क्वायर पैंतालीस डिग्री, और बट्टे के अंदर क्या दे दिया साइन स्क्वायर तीस डिग्री प्लस में कॉस स्क्वायर तीस डिग्री। तो ये वाले मान दे रखे हैं। अब देखो सारे मान अपने पास टेबल में है, तो जो गुणा के अंदर संख्या वो तो चलेगी। ये कह रहा है कॉस साठ, कॉस साठ टेबल में आप देख लीजिए तुरंत क्या आ रहा है, एक बटा दो, इसका स्क्वायर करवाना है, क्यों, क्योंकि भाई कॉस साठ का वर्ग दे रखा है। फिर प्लस का चिन्ह लगाया, चार से मेरे को संख्या दे रखी है, सेक तीस, सेक तीस, सेक का मान तीस, सेक तीस का मान होता है दो बटा रूट तीन, क्या होगा दो बटा रूट तीन, इसका वर्ग भी करवा रखा है तो आप होल स्क्वायर लगाओ, चार को बाहर रखना भाई, चार स्क्वायर के अंदर मत डाल देना, माइनस में टेन पैंतालीस, टेन का मान क्या होता है एक, एक का वर्ग करवा दिया, फिर बट्टे में साइन तीस, साइन तीस का मान तीस क्या होता है एक बटा दो, इसका वर्ग, फिर प्लस में कॉस तीस, कॉस तीस क्या होगा रूट तीन बटा दो, इसका भी वर्ग आप करवाएं। अब इसको थोड़ा सा हल करवा लेते हैं। जैसे पाँच आपका पड़ा है, गुणा के अंदर एक का वर्ग क्या आएगा एक, दो का वर्ग आ गया चार, फिर प्लस में चार लिखा हुए, गुणा के अंदर दो का वर्ग चार, रूट तीन का वर्ग क्या होगा तीन, माइनस एक का वर्ग क्या होगा एक, बट्टे में एक का वर्ग एक, दो का क्या हो गया चार, और फिर प्लस में रूट तीन का वर्ग क्या हो गया तीन, दो का वर्ग क्या हो गया चार। अब देखो गुणा करवा के इन संख्याओं को व्यवस्थित करें, मैं यहाँ लिख रहा हूँ देखो पाँच की गुणा एक से क्या आएगा पाँच बटा चार, फिर प्लस में चार चौक सोलह बटा तीन माइनस एक, बट्टे में आपके पास एलसीएम ले लो सीधा चार ही है, एक प्लस में तीन, तो कुल मिला के देखो ऊपर वाली संख्याओं में एलसीएम क्या आया बारह है ना, चार का भाग लगाया बारह में तीन बार तीन की गुणा पाँच से पंद्रह, फिर प्लस तीन का भाग लगाओगे बारह में चार बार चार की गुणा सोलह से, सोलह चौको चौंसठ, फिर माइनस बारह की गुणा एक से बारह, बट्टे में क्या आएगा? चार बट्टा चार कट के कैंसिल होके क्या आ गया? वन। तो नीचे वाली संख्या को आप छोड़ दें, पंद्रह और चौंसठ जोड़ ले क्या आ जाएगा? नौ और सात और माइनस बारह, बट्टे में क्या आया? बारह। फिर आप घटाओगे तो यहाँ से क्या आ जाएगा? सात और छः बटा बारह। आपका आंसर क्या आ गया? सिक्सटी सेवन बटा बारह। तो ये वैल्यू आपके पास आ जाएगी। कुछ इस प्रकार के प्रश्न आपको मिलेंगे। कब वो हेल्प किस में होगी? जब आपको टेबल आएगी तब प्रश्नों में आराम से आपको मदद मिलेगी, आप आराम से कर लोगे, कोई परेशानी कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी।